कक्षा चार, बच्चे अपनी हिंदी व्याकरण की पुस्तक निकालिए और उसमें निकालिए पेज नंबर पेज नंबर आपका है सिक्सटी वन, यानी कि इकसठ। तो पेज नंबर इकसठ में आज हम करेंगे काल काल यानी कि टेंसेस। काल क्या होते हैं? बच्चों, पिछले अध्याय में आपने क्रिया के बारे में पढ़ा। क्रिया शब्दों में हमें उनके होने और समय का बोध कराया जैसे होता है, जैसे शिवानी ने गीत गाया, बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं, पेड़ पर फल लगेंगे। पहले वाक्य में पढ़कर पता चलता है कि शिवानी गाना गा चुकी है, शिवानी ने गीत गाया, यानी कि उसने गाना गा लिया है, अर्थात काम हो चुका है। दूसरे वाक्य में पढ़कर पता चलता है कि बच्चे अभी खेल रहे हैं, अर्थात काम हो रहा है। और तीसरे वाक्य में पता चल रहा है कि पेड़ पर फल लगेंगे, अर्थात अभी होगा वो काम, अभी पूरा नहीं हुआ है। अथवा क्रिया के जिस रूप में कार्य के होने या करने का समय का बोध होता है उसे काल कहते हैं। काल का अर्थ है समय। यहाँ गाया, खेल रहे हैं तथा लगेंगे तीनों शब्द क्रिया के होने के अलग अलग समय का बोध करवा रहे हैं, अतः यही काल कहलाता है। अब बच्चे काल के कितने भेद होते हैं? तीन, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। और भूतकाल क्या होता है? जिसे हम इंग्लिश में पास्ट टेंस कहते हैं। क्रिया का वह रूप जिससे पता चल सके कि काम बीते समय में पूरा हो चुका है, यानी कि वो काम हो चुका है, खत्म हो चुका है। आनंद खेल रहा था, यानी कि उस खेल लिया उसने। शायद उमंग कल आया होगा। कल बारिश में अतुल भीग गए थे। अर्चना ने पत्र लिखा। तीन वाक्यों में क्या काम हो रहा है? इनमें काम हो चुका है, बीते समय में काम हो गया है, अतः ये क्या है? भूतकाल है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे है वर्तमान काल। वर्तमान काल किसे बोलते हैं? क्रिया का वह रूप जिससे पता चले कि काम अभी चल रहा है, उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे शशांक गीत गाता है, मतलब अभी वो गा रहा है, गाता है। राजेश खाना खा रहा है, अभी खाना खा रहा है। सौरभ विद्यालय जा रहा है, बारिश हो रही है, तो ये काम क्या है? अभी चल रहे हैं। ठीक है, तो इनको कहते हैं वर्तमान काल। भविष्य काल, क्रिया का वह रूप जिससे पता चलता है कि काम आने वाले समय में होगा, उसे भविष्य काल कहते हैं। अर्चना कल आएगी, अभिषेक पत्र लिखेगा, हम बाजार जाएंगे, कल बारिश होगी, यानी कि वो काम अब होगा। तो इन काम में मतलब ये काम अभी पूरा नहीं हुआ, ये काम अब समय, अब आने वाले समय में होंगे, तो इसलिए इन्हें भविष्य काल कहते हैं। ठीक है, तो अब इसमें इसका अभ्यास भी हम कर लेते हैं। इसमें मौखिक प्रश्न है, लिखित प्रश्न है, तो आप अपनी कॉपी निकालिए, कॉपी में मौखिक प्रश्न, लिखित प्रश्न कर लेते हैं। दिनांक डालिए आज की, काल डालिए। मौखिक प्रश्न है, काल समय हमें क्या बताता है? क्रिया के जिस रूप से कार्य के होने या करने का समय का बोध हो उसे काल कहते हैं, ठीक है? यानी कि काल समय में क्या बोलते हैं कि क्रिया कब हुई है। ख, क्रिया के रूप से किस बात का पता चलता है? तो क्रिया के रूप से काम के करने अथवा होने का पता चलता है। काल किसे कहते हैं? लिखित प्रश्न। तो क्रिया के जिस रूप से काम के करने या होने के समय का पता चले उसे काल कहते हैं। आगे है, काल के कितने प्रकार भेद होते हैं? तो काल के होते हैं तीन भेद, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल, जैसे कि अभी हमने पढ़ा था। अब इसकी जो बाकी के अभ्यास है वो आप अपनी पुस्तक में ही करेंगे। तो सही विकल्प पर सही निशान लगाइए। क्रिया के जिस रूप से काम के होने का पता चले उसे कहते हैं काल। उसे क्या कहते हैं? काल। काल के कितने भेद हैं? तो काल के हैं तीन भेद। चल रहे समय को क्या कहते हैं? जो समय चल रहा है उसे कहते हैं वर्तमान काल। आने वाला समय क्या कहलाता है? आने वाला समय भविष्य काल कहलाता है। बीते समय को क्या कहते हैं? बीते समय को भूतकाल कहते हैं, यानी कि जो काम हो गया। अब आपको क्या करना है? तीसरे वाले पे सही और गलत का निशान लगाइए। धोबी ने कपड़े धोए, वर्तमान। तो वर्तमान है? नहीं, गलत। ये क्या है? गलत है। धोबी ने कपड़े धोए यानी कि उसने काम कर लिया, तो ये तो भूतकाल है, तो ये गलत होगा। मोर नाच रहा है, भूतकाल, तो ये भी गलत है। मोर नाच रहा है, अभी नाच रहा है तो भूतकाल नहीं होगा वो। शेर दहाड़ेगा, भविष्यकाल, तो ये बिल्कुल सही है। शेर दहाड़ेगा यानी कि भविष्य काल है। मामा जी दिल्ली जाते हैं, वर्तमान काल, बिल्कुल सही है। नेहा कल दिल्ली से आई, भूतकाल, ये भी सही है, आ गई है वो। श्री कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश दिया, वर्तमान काल, ये भी गलत है। उपदेश दिया यानी कि उन्होंने दे लिया। अब जो चौथा है, निम्नलिखित वाक्यों के सामने आपने काल लिखने हैं। माताजी दिल्ली जा रही है यानी कि अभी जा रही है तो वर्तमान काल है। मैं अगले वर्ष नए विद्यालय में जाऊंगा, तो ये क्या होगा? भविष्य काल। दादाजी ने खाना खा लिया है, उन्होंने अपना काम कर लिया है, तो भूतकाल। वर्षा हो रही है, तो अभी वर्षा हो रही है तो यानी कि वर्तमान काल। कल मेरा जन्मदिन है यानी कि आने वाले समय में, कल जो कल आएगा, तो यानी ये होगा भविष्य काल। घर बन चुका है यानी कि घर का काम क्या पूरा हो चुका है, वो बन चुका है, तो भूतकाल। खाना शाम तक बन जाएगा, तो अभी बनेगा खाना शाम तक बन जाएगा यानी कि भविष्य काल। तो बच्चे इसमें आपका अभ्यास हो गया है। तो इसमें हमने क्या पढ़ा? काल के बारे में पढ़ा था। काल जो किस किसको कहते हैं काल, यानी कि क्रिया के जिस रूप से कार्य के होने या करने का पता चलता है उसे काल कहते हैं। काल के तीन भेद होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। तो जैसा मैंने आपको करवाया था इसके प्रश्न उत्तर आप अपनी कॉपी में करेंगे और बाकी अभ्यास अपनी पुस्तक में करेंगे। तो यहाँ पे हमारा ये पूरा हो गया है।